नमस्कार दोस्तों, ट्रिकी गूर्व अमित कुपता के यूटुब चैनल पर आज आपका फिर से स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको जल और दर्पड प्रत्रीन के कठिन से कठिन परस्नों को आसान से आसान तरीके से और बिल्कुल तेजी के साथ कैसे लगाए ये बताऊंगा वो भी अपने नौ साल के टीचिंग अन्भव के अधार पर मैंने पांच ट्रिक्स बनाए हैं इनके मदस से जो आपको अन किसी भी चैनल पर या किताब में देखने को नहीं मिलेगा जिसमें कि मैंने इसमें तीरियक भी दी यह एक्टम न्यू है इसके माध्यम से अब कठी से कठी प्रस्ट को भी आसानी से लगाने में सच्छा हो पाएगे तो दोस्तों सबसे पहले मैं इसकी कुछ भूंदिका बना लेता हूं जल और दरफर्त क्या होता है तो जल जैसे कि किसी जलासा में नदी पोखरे तलाब में किसी भी आत्रती का प्रत्वीम जो बनता है माले जिसके किनारे अगर कोई ब्रिच है ऐसे तो इसका प्रत्वीम जल में ऐसे बनेगा यानि कर सकते हैं कि जो उपर ब्रिच का भाग था वो उपर था तो इसमें जल में नीचे बना और जो ये जड़ था ये नीचे था तो इस वाले आपिर्टी में उपर बना यानि कि जल प्रत्वीम में नीचे का भाग उपर दिखाई देता हूं उपर क दापड प्रत्विम दो प्रकार काओंता है एक होता है लंबवत दरपड और यह चैस्टीज दरपड का मतलबह कि घाद में शाया के जमीन के उपर कोड में कुई । पर लगया जाए और उसमें किसी वस्तू का प्रत्विम बने तो हम लंबवत दरपड कहते हैं और इसमें क्या होता है कि किसी वस्तू का दाया भाग बाइन और दिखाई देता है यानि अगर हम F ऐसे बनाते हैं और यहां पर दरपड़ रखा हुगा है नपयल से कोड़ पर तो यह F आपको ऐसे दिखेगा यादि कि जो दाइएं तरफ भाग वोग बाइएं तरफ दिखाएंदे देगा और नीचे ही दिखाएंदे क्योंकि ये जल प्रत्वीम की तरह ऊपर के बाग इसमें नीचे और नीचे कर भाग उपर नहीं होता है अब 36 दरपड में क्या होता है तो अगर दरपड को जमीन पर ऐसे सुला के रख दिया जाए और रगा भाग नीचे हो तो ऐसे में क्या होता है यह जब जमीन पर दरपड रखा जाता है तो वो 36 दरपड का लाता है और यह जल प्रत्वीम की तरह ही काम करने लगता है यानि कि नीचे का भाग उपर और उपर का भाग नीचे चला जाता है और दायबाय में कोई परिवड़तर नहीं होता है यानि ऐसे ही ये काम करने लएगा तो परिच्छा में अगर दिरिष्टी से देखा जाए तो ये सब समझना उतर जाद जोड़ी नहीं है परिच्छा में आपको एक वर्ग बनाया हुआ रहेगा आइसे वर्ग देगा और वर्ग के भीतर ही कोई आक्रिती देगा और उस आक्रिति में कभी दर्पड यहाँ के बताएगा कि A,B पर दरपड रखा जाए और तभी बनाएगा कि दरपड अगर यहां पर रखा जाए तो याद रखे दरपड दाए रखे या बाए रखे तो यह दरपड प्रद्विन की तरह काम करेगा और दरपड अगर नीचे या उपर रखता है तो यह जल प्रद्विन की तरह काम करेगा और यहां पर रखने पर या लंबो दरपढ दीतरे कारेगा या सिधा सिधा ये समझ़िये कि दरपढ दाय वैंसर बताने में सच्छम हो पाहे दोस्तों अब हम इन पांचों विधियों का क्रोंसा जिक्र करें इसमें सबसे पहले दिया सल परचाइप रटकर विधी और दूसा लिखा भी गल विधी फिर तीसा लिखा रेडिवेड विधी आप इन दोनों पहले और दूसरी विधियों का प्रयोग करिए या दूसरी तीस कुछ प्रसनों को हम और अची तरह समझेंगे जैसे अगर कोई आकृति दे देता है ऐसे और दर्पड बना देता है नीचे जल प्रत्वीम है तो हम यह कलपणा करेंगे कि अगनिती नीचे की तरफ यानि जिदर दर्पड बनाए उधरी की तरफ पलट यह नीचे दर पलट न पुपा डाए तो दाय बाय तर बनाए दर्पड तो नीचे दर बना हुआ है तो अबर हम कलपणा करेंगे की तो कैसे दिखेगी तो कलपणा परके बी कुछ प्रसनों को हम समझ सकते हैं या एकर इसको दर प्रत्वीम कहा है कि दर पड़ अधर इसको मैंने नाम दिवाइए सणल परषाई रटकर में और रटकर का क्या मतलब है कि कि सब्nous उसमें सब्सक्राइब कुछ कठी समझने आते हैं उसमें से सवरल वाले भाग को रट लीजिए और जन प्रत्वी में तो बाय या दाये वाली आखुली को किसी आसान अखुलती को देख लेजें और उसको डिमाग में रट क कि यद यह साड्ल कर को जाना चाहिए और चेक कर तो इसमें एक तरफ आप वहोग्यां और तिर्बूच्व को आधार बना लेते हैं हमको आसान ये गना असान लिकरा है आधार पुझार जया और इसको आधार बना लेते हैं तो हम ये सकते हैं कि तुर में दरपघ में एक धैने वह लिए यह ऑफिर्टी जो दैसे सब्सक्रम बास THOM सबसे पहले पड़ा होता यानि कि बाइसाइड में एक बर्फी है तो अब दरपड़ परति में इसलिए बायसाइड से डायसाइड चलाएगा तो हम इसमें बर्फी बायं से डाय चला गया है तो बर्फी इसमें डाइसाइड में इसमें नहीं है लेकिन बर्फी के बीच में एक लाइन इसमें लाइन पर दो कि D हमारा आंसर फिर से हो जाएगा अब इस प्रासर को हम रेडिमेड विधी से लगाने के प्रयास करते हैं देखने में तो इतले लबा चौड़ा दी खरने कि इसमें कुछ है नहीं बस आपको यह देखना कि युदर जल्ग प्रत्वी में उपर का नीचे होता है के वर और उच नहीं होता है यालि कि दाये का बाया बाये का दाये नहीं होता है तो अगर कोई आकृति का कोई एक भाग उपर बाइं तरफ है तो आकृति का वो भाग नीचे लेकिन बाइं तरफ ही रहेगा आख रिखिति का पर नीचे वाईं तरफ है तो मंपार नीचे वायं तरफ ही रहे जाए अगर दरपडर याग मिन तरफ दरफ यहाँ यहाँ रखा जाए तब क्या होगा अगर एतनी भेर साहिं अफिक्ति गोई भाग ऊपर बाय ससेड में है तो ऊपर ही रहेगा लेकी Cred Дैस हेड हो जाए का यहां अचरति है कोई भाग नीचे बाय सएड में है तो नीचे भाय लेकी दैसाई कर जाएगा उपर या यानि इसका निसकर्स बस इतना है कि जल्ब प्रतिक्पीम में केवल माथ जल्ब परतिक है केवल में केवल नीचे उपर केवल नीचे का उपर हो तर और कुछ भी परिवाण czyTION यहांव बलत हो जाएगा और निकार वाइ यृष और बीम होगा तो फिनकर आ कि यहांगी करें किछा यह है कि यह बाएज़ेट में चाहिए उस तरह से हमारा सटी होगा अब एक नया तरीका मैंने ठोजा है रांग आंसर ट्रिक तो रांग आंसर का मतलब किस किस विकलप गलत कार दे यानि तीन विकलपों को जब हम गलत कार दें एक जो पच्छे का वही हमारा आंशर होगा तो हमारा आंसर रांव कब होगा गलत कब होगा कब हो जब 9 चीज के बारे में बताता हूं आप से एकडम नया तरीका है और इससे आप कई प्रसुनों को जो कठीन दिखाई देते हैं जालतम तिर्यक वाले प्रसुन दिखाई देते हैं वही आपके असान हो जाएगे जैसे अब किसी परिच्छा में कोई भी याकृति ऐसे है अब वो जल प्रत्विंग हो तो भी और दरपड प्रत्विंग हो तो भी दोनों के लिए ये कामनियम है कि जब कोई याकृति दाइं तरब जुकी है तो उत्तर में जरूर वो दाइं तरब जुकी रहेगी कंखान में चाहे वो जल प्रत्विंग हो चहता है दरपड प्रत्विंग हो याकृति ऐसे है बाइं तरब जुकी तो अब वो दाइं तरब जुकी रहेगी तो उत्तर में बाइं तरब जुकी रहेगी चाहे जल प्रत्विंग हो या डर्पड प्रथु या कोई आतुती ऐसे ऐसे है यानि कि दाइं तर्प जुकी अब उत्तर में वह बाइं तरफ द्रफ जुकी रहे गए अब यानि कि इसके कहने का मत्यूंगे निए जल प्रत्वीम एक ही होता है इसमें अंतर तब पर चलेगा हमने बस यह रेखा बताये कि दाइं जुका है तो बाइंद हो जाएगा अगर यही अगर ऐसा कोई तीर दे देता है इसमें तो इतना तो किलियर है कि यह बाइं तरब जुका हुआ तीर है तो दाइं तरब जुका रहेगा जल और दरपड दोनों यानि रेखा तो ऐसे ही रहेगी यह कंफर्म है अब बात यह है कि अगर दरपड प्रत्वीम है तो उपर का जो भाग है उपर ही रहेगा और नीचे का भ लेकिन इतना कन्फर्म है कि बाई तरब जूकी होगा आकृती जल और दरबड़ दोम में दाइद्रब जूकी होगा है दोस्तों हम तेर्येघ बिदी के इस्तमाल प्रशर मैं ने में बतायै था कि किकि सिर्छन में खूआ टायी तरभी तो उत्तर बाई तरभ जूकी रहगी चाहे घड़ बहण प्रथ्री वहां तो यहां पर प्रसमें एक आकृति दिया हुए जिसमें तिर्यक लाइन, अगर इस सिर्ष को देखा जाए तो कह सकते हैं सिर्ष के हिसाब से, कि यह बाई तरफ जुके हुए है, तो हमारा वो आंसर यह कर है बिदी कि नो तिर्यक चेल यानि अगर तिर्यक चेलना हो यानि यह जोग है, यह बाई तरफ ही छुका रहा जा है, वह आंसर आमारा गलत होगा, जाया वह जल परदी भी होगा है जाया szper techni अइस क्लति हों, जाय Thai दरफ हो ला यानिक्मण होगा, तो यह बाई तरफ हमारा उलए तरफ वहारा जुका हुए है इस तरह से मारा अंसर दी आगे केवल 3 और बाइचांस एक और को और जिसमें आप ऐसे होता और उसमें आप इसे बना डेता और ऐसे कर देता तब क्या करते हैं तो अब हम देखें कि चुकि यह जल प्रत्यूं है तो जो दाइं तरब से निकलना उपर की तरफ तो फिर दाइं तरब से निकलेगा लेकिन नीचे की तरफ तो दोनों में ही नीचे की तरफ निकला है अब इस टाफ जो ये मुख है वो नीचे की तरफ है तो चुकि जल प्रत्यूं है तो जब नीचे की तरफ है तो उत्तर में उफर की तरफ होना चाहिए तो दोस्तो अभी यह वीडियो समाप नहीं हुआ है लेकिन वीडियो लंबा खिच जाने के कारण हम इस वीडियो को यहीं पर रोक देते हैं अगर आपको जल और दरपड़ प्रत्वीम के बचेवे टिक्स को देखना है तो जल और दरपड़ प्रत्वीम भाग दो जरूर देखे अगर आपको मेरा यह चैनल पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों में सेयर करें और अगर आ कुछ बाते समझ में नहीं आती है तो कमेंट बाक्स में जरूर लिखे धन्यवाद दोस्तों